हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पे। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको Pharmaceutical chemistry का पहला चैप्टर है Introduction to Pharmaceutical Chemistry, है ना। इसका एक टॉपिक है important limit test. Limit test एक ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें से क्वेश्चन कंफर्म आना है, चाहे वो आप किसी भी कॉलेज से हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, किसी भी स्टेट से हैं, आपके एग्जाम में Pharmaceutical chemistry का पेपर यदि होगा तो limit test से क्वेश्चन ऐसा हो ही नहीं सकता कि छूट जाए, है ना। और limit test इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपको limit test भी पढ़ना है, कितने का है कि चार गो का तो मेनली जरूर पढ़ना है, चार के लिए। किसके किसके लिए? तो एक क्लोराइड के लिए, फिर आयरन के लिए, फिर सल्फेट के लिए, फिर आर्सेनिक के लिए, है ना। और इस चारों का limit test मैं सोचा कि एक वीडियो में पूरे एक घंटे की वीडियो बनेगी, पूरा limit test पढ़ा के खत्म कर दिया जाए। लेकिन होता क्या, ये एक घंटे की वीडियो आप देखना नहीं चाहते और जो बच्चा किसी तरह देख भी लेता तो वो कंफ्यूज हो जाता बहुत ज्यादा, क्योंकि चारों में अलग अलग रिएक्शन और रिएक्शन से बच्चे थोड़ा परेशान हो जाते हैं। तो मैंने सोचा कि limit test का आपका चार वीडियो बनेगा। ये पहला वीडियो है, हैशटैग वन, है ना। हैशटैग वन मतलब पहली वीडियो है limit test की, और रोज अभी से लगातार चार दिन तक आपको देखना है शाम में सात बजे, जैसे कि एक शो आता है वैसे पंद्रह मिनट का एक शो आएगा जिसमें कि limit test आपको कवर होगा। यदि चार दिन आप इस limit test को फॉलो कर लेते हैं तो आपके पैकेट में limit test कंफर्म हो जाए, है ना। बशर्ते शर्त इतना होगा कि आप बहुत अच्छे तरीके से मेंटली फोकस्ड होकर के पंद्रह मिनट के इस वीडियो को देखेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये जो limit test, जो बच्चा इस वीडियो को लास्ट में देख रहा होगा, हो सके मेरे साथ साथ नहीं देख रहा है, तो उसके लिए क्या करना है, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में जाइए इसी चैनल पर, और Pharmaceutical chemistry का जो प्लेलिस्ट होगा उस प्लेलिस्ट में आपको ये सीक्वेंस में वीडियो मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं limit test को, है ना। और सभी बच्चों की जानकारी के लिए बता दें कि जो भी बच्चा D.Pharma 1st Year हो या सेकेंड ईयर हो, पूरा सिलेबस इसी तरीके से बहुत अच्छे तरीके से इजी लैंग्वेज में पढ़ना चाहता है तो आप हमारे Udit Pharmacy के ऐप को डाउनलोड करके वहां से कोर्स परचेज करके पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझिए कि ये limit test करते क्यों हैं, क्यों करते हैं। तो आपने इस चैप्टर में इंप्योरिटी के बारे में सुना होगा, इंप्योरिटी हो जाती है, है ना। इंप्योरिटी मतलब क्या? दूषित चीजें, अनवांटेड चीजें आप बना रहे थे, कोई केमिकल रिएक्शन टेक, कोई केमिकल रिएक्शन किए, कोई केमिकल कंपाउंड का फॉर्मेशन कर रहे थे और उसके साथ साथ कुछ अनवांटेड ऑर्गेनिक मटेरियल भी बन गया, है ना। अनवांटेड कोई चीज बन गया, कोई केमिकल कंपाउंड बन गया, वो इंप्योरिटी हो गई, है ना। उसी इंप्योरिटी को डिटेक्ट करने के लिए कोई भी केमिकल कंपाउंड में, कोई भी केमिकल सब्सटेंस में small quantity of impurity, impurity मतलब एकदम छोटा से छोटा मात्रा के इंप्योरिटी को डिटेक्ट करने का काम कौन करता है? Limit test. इसीलिए limit test करते हैं। किस लिए करते हैं कि कोई भी केमिकल सब्सटेंस है उसमें इंप्योरिटी के छोटे से छोटे मात्रा को भी आइडेंटिफाई कर लेगा, डिटेक्ट कर लेगा। जब हम लोग इंप्योरिटी को देख जान पहचान जाएंगे कि ये इम्प्योरिटी है तो उसको हम लोग कंट्रोल भी कर पाएंगे, क्योंकि इम्प्योरिटी का बहुत ज्यादा टॉक्सिक इफेक्ट्स होता है, है ना। आपके बॉडी पर उसका टॉक्सिक इफेक्ट हो सकता है। कोई भी दवाई निर्माण कर रहे हो उसमें इम्प्योरिटी बन गई, अब वो इम्प्योरिटी आपके लिए टॉक्सिक हो सकता है, है ना। तो उस इम्प्योरिटी को कंट्रोल करने के लिए पहले आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा और उसी को आइडेंटिफाई करने के लिए लिमिट टेस्ट किया जाता है, ठीक है। इम्प्योरिटी मतलब कुछ भी नहीं है भैया, जैसे आप खेत में कोई खेती करते हैं, गाजर बोए, ठीक है, गाजर के साथ छोटा छोटा घास भी उग गया, है ना, आप खाद वाद दे रहे थे तो घास भी उग गया, तो वहां पर जो गाजर उगा वो तो आपके चाहे चाहा हुआ चीज हुआ, लेकिन जो घास आ गया वो अनवांटेड चीजें हो गई, तो वो घास इंप्योरिटी का काम कर दिया। उसी तरीके से यहाँ पर रिएक्शन वगैरह में भी होता है, है ना। उसी को आइडेंटिफाई करने के लिए हम लोग लिमिट टेस्ट करते हैं, ठीक है। और चलिए इससे क्वेश्चन किस प्रकार से आते हैं, मैं क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाऊंगा, ठीक है। अब देखिए ये जो लिमिट टेस्ट है ये पूछा जाता है कि ये क्वांटिटेटिव या फिर क्वालिटेटिव टेस्ट है। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, ये एक क्वालिटेटिव है या फिर क्वांटिटेटिव है, है ना। क्वालिटेटिव मतलब क्वालिटी टेस्ट करेगा या क्वांटिटेटिव मतलब क्वांटिटी टेस्ट करेगा। तो यहाँ पर इंप्योरिटी के क्वांटिटी को डिटेक्ट करता है, तो ये लिमिट टेस्ट एक प्रकार का क्वांटिटेटिव है। ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आए हुए हैं, मैं दिखा दूंगा। क्वांटिटेटिव होता है तो पहला ही लाइन है, ये एक प्रकार का क्वांटिटी यानी क्वांटिटी मात्रा, इंप्योरिटी की मात्रा को डिटेक्ट करता है। तो क्वांटिटेटिव और सेमी क्वांटिटेटिव टेस्ट है जो कि intended are intended for identifying and controlling small quantities of impurities which may occur in a substance are termed as limit test. कहने का मतलब हुआ कि एक क्वांटिटेटिव या सेमी क्वांटिटेटिव टेस्ट है जो कि इंटेंडेड मतलब किया जाता है किसके लिए, आइडेंटिफाइंग एंड कंट्रोलिंग, आइडेंटिफाई करने और कंट्रोल करने के लिए किसको, small quantities of impurities, impurity के स्मॉल क्वांटिटी को आइडेंटिफाई करने के लिए which may occur in a substance, जो कि सब्सटेंस में पाया जाता है, इसी को हम लोग लिमिट टेस्ट कहते हैं, ठीक है। लिमिट टेस्ट क्या है, तो किसी भी केमिकल सब्सटेंस वगैरह में जो इंप्योरिटी है उसके छोटे से छोटे मात्रा स्मॉल क्वांटिटीज को भी आइडेंटिफाई करके कंट्रोल करने का काम करता है कौन, लिमिट टेस्ट, ठीक है, समझ गए। अब लिमिट टेस्ट कैसा टेस्ट है, तो क्वांटिटेटिव टेस्ट है, ओके। अब जो है लिमिट टेस्ट किसमें किया जाता है, है ना, पहले तो प्रैक्टिकल में था ये सिलेबस में, तो प्रैक्टिकल में पढ़ते थे, तो लिमिट टेस्ट किस एपरेटस में किया जाता है ये भी क्वेश्चन आते हैं। तो लिमिट टेस्ट मेनली आपको पढ़ना किसका किसका, मैं वो दिखाता हूँ किसका किसका। सबसे पहले तो क्लोराइड का, है ना, क्लोराइड का, उसके बाद सल्फेट का, ध्यान रखिएगा, उसके बाद सल्फेट का, उसके बाद आयरन का, उसके बाद आर्सेनिक का, उसके बाद आर्सेनिक का। तो इसमें जो लिमिट टेस्ट है जनरली किया जाता है वो नेस्लर सिलेंडर में किया जाता है। किसमें किया जाता है, नेस्लर्स सिलेंडर्स में, नेस्लर्स सिलेंडर में किया जाता है, जो कि आपको दिख रहा होगा ये नेस्लर सिलेंडर है ना, ये देखिए जो दिख रहा है ना ये नेस्लर सिलेंडर है, इसी में किया जाता है लिमिट टेस्ट। लेकिन यहाँ पर भी एक कॉन्सेप्ट है कि लिमिट टेस्ट जो मेनली क्वेश्चन अगर पूछ देगा कि लिमिट टेस्ट किसमें किया जाता है जनरली, तो आप आंसर क्या कर देंगे, नेस्लर सिलेंडर, ठीक है। लेकिन आपको बता दें कि इसी नेस्लर सिलेंडर में मात्र इसमें से तीन गो का ही किया जाता है। कौन कौन सा, Chloride का, सल्फेट का और आयरन का, क्लोराइड का, सल्फेट का और आयरन का। लेकिन अगर बात कर लेंगे आर्सेनिक का, तो आर्सेनिक के लिए अलग से एक एपरेटस यूज किया जाता है जिसमें किया जाता है, उस एपरेटस का नाम रख दिया जाता है गटजिट एपरेटस। क्या कहा जाता है, ध्यान रखिएगा, Gutzeit apparatus, G U T Z E I T, Gutzeit apparatus, Gutzeit apparatus. ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूँ, एकदम क्वेश्चन सब बता रहा हूँ कि नेस्लर सिलेंडर किस एपरेटस में किया जाता है, तो नेस्लर से सॉरी लिमिट टेस्ट किस किस में किया जाता है, तो नेस्लर सिलेंडर में। अगर पूछ दे कि आयरन, क्लोराइड और सल्फेट का किसमें किया जाता है, तो नेस्लर सिलेंडर। लेकिन अगर स्पेशली पूछ दे कि आर्सेनिक का लिमिट टेस्ट किसमें करते हैं, तो आंसर हो जाएगा गटजिट एपरेटस, जो कि कुछ इस प्रकार का दिखता है। और इसको डिटेल में पढ़ेंगे कब, जब मैं आपको आर्सेनिक का लिमिट टेस्ट पढ़ा रहा हूँ तब। ठीक है, समझ गए लिमिट टेस्ट क्या है और क्लोराइड, सल्फेट, आयरन का किसमें किया जाता है और आर्सेनिक का किसमें किया जाता है। ठीक है, अब इससे रिलेटेड थोड़ा क्वेश्चन देख लीजिए। कहता है limit test are dash test design to identify and control small quantities of impurity. Limit test कैसा टेस्ट है बताइए, क्वांटिटेटिव है या क्वालिटेटिव है या साइकोकेमिकल है या फिर थेराप्यूटिक है। तो मैंने आपको बताया ही कि इंप्योरिटी के क्वांटिटी को पहचानने का काम करता है, तो ये एक प्रकार का क्वांटिटेटिव टेस्ट है, है ना। एक तरीके से क्वेश्चन में ही आंसर हो गया है कि नहीं, इस प्रकार से। और कई सारे बच्चे ऐसा होता है ना कि आपको कुछ भी डाउट्स हो जाए, लिमिट टेस्ट आप पढ़ रहे हैं, चार लिमिट टेस्ट में पढ़ाऊंगा, अब आपके डाउट्स होंगे, डाउट कैसे सॉल्व किए जाएं, तो आप मेरे साथ मेरे आईडी के थ्रू डायरेक्टली मैसेज करिए, जो भी डाउट होगा आपको मैं समझाऊंगा। मेरा आईडी, मेरा आईडी ये है मिथिलेश कुमार छत्तीस बीस, इस प्रकार से आईडी है और कुछ चार हजार से ज्यादा बच्चे हमारे साथ कनेक्टेड हैं। आप भी आइए और अपने डाउट्स को सॉल्व यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है, याद रखिएगा कहीं पे भी कोई गैप नहीं और कोई कैपिटल लेटर नहीं है। ठीक है, इस तरीके से सर्च करके आप मेरे साथ आ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है apparatus used for limit test is. Limit test के लिए जो एपरेटस यूज किया जाता है उस एपरेटस का नाम बताइए। Measuring cylinder, Nessler cylinder, conical flask या टेस्ट ट्यूब। तो आंसर क्या हो जाएगा, टेस्ट ट्यूब, है ना। मैं एक वीडियो बना दूंगा जो कि लैब में जो जो इक्विपमेंट्स यूज किए जाते हैं ना उसके बारे में, है ना, तो आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी कि मेजरिंग सिलेंडर कैसा होता है, तो कोनिकल ट्यूब, कोनिकल फ्लास्क कैसा होता है, टेस्ट ट्यूब कैसा होता है। ठीक है, चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं मेनली मुद्दे पर कि limit test for chloride, chloride का लिमिट टेस्ट कैसे करते हैं। तो किसी का भी लिमिट टेस्ट आज के बाद से पढ़ेंगे तो तीन चीज आपको ध्यान रखना है। क्या क्या, एक रखना है प्रिंसिपल, दूसरा प्रोसीजर, दूसरा प्रोसीजर, तीसरा रिजल्ट। यानी कि आपको उस लिमिट टेस्ट का प्रिंसिपल पता होना चाहिए, प्रोसीजर पता होना चाहिए और रिजल्ट पता होना चाहिए। प्रिंसिपल में क्या लिखते हैं कि मेनली वो जो लिमिट टेस्ट है वो किस रिएक्शन पर बेस्ड है। यदि रिएक्शन याद रहा तो उसी को स्टेटमेंट वाइज बना के लिख दीजिए, प्रिंसिपल हो गया। प्रोसीजर में लिखते हैं कि आखिर वो लिमिट टेस्ट करते कैसे हैं, किस प्रकार से किया जाता है, उसका प्रोसेस क्या है। और रिजल्ट में कि आखिर हमें रिजल्ट क्या मिला, किस तरीके से वो चीजें रिजल्ट प्राप्त हुई। ठीक है, वो चीजें आपको रिजल्ट में लिखना होता है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग आज क्लोराइड के लिमिट टेस्ट का प्रिंसिपल पढ़ेंगे कि किस रिएक्शन पर बेस्ड है।
तो ये जो क्लोराइड का लिमिट टेस्ट है, बहुत क्लोराइड के लिए जो लिमिट टेस्ट है एक सिंपल सा रिएक्शन पर बेस्ड है, जो कि किसके बीच होता है, सोल्यूबल क्लोराइड। कोई भी सोल्यूबल क्लोराइड ले सकते हैं। सोल्यूबल मतलब जो कि पानी में सोल्यूबल हो, क्लोराइड लेना है तो NaCl है ना, जो कि साधारण नमक पानी में सोल्यूबल होता है, तो सोल्यूबल क्लोराइड NaCl ले लिए और आप उसको सिल्वर नाइट्रेट के साथ रिएक्ट कर दीजिए। शर्त इतना है कि आपको उसके किसके प्रेजेंस में रिएक्शन कराना है, dilute nitric acid, dilute nitric acid, है ना। मैं क्या बोल रहा हूं कि जो क्लोराइड का लिमिट टेस्ट है एक सिंपल रिएक्शन पर बेस्ड है, जिसमें कि सोडियम क्लोराइड या कोई भी सोल्यूबल क्लोराइड ले सकते हैं। मैं ले रहा हूं NaCl और अक्सर NaCl लिया जाता है। सोल्यूबल क्लोराइड को सिल्वर नाइट्रेट के साथ रिएक्ट करने पर dilute nitric acid, dilute nitric acid की उपस्थिति में आपका बन जाएगा AgCl और NaNO3। अब ये रिएक्शन हुआ कैसे, तो यहाँ पर डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होता है। अब ये डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को हिंदी में द्विविस्थापन अभिक्रिया कहते हैं, लेकिन यहां तक आप समझ नहीं पा रहे होंगे। तो आप एक, एक छोटा सा एग्जांपल समझिए। भोजपुरी गाना वगैरह सुनते होंगे। अभी फिलहाल सुपरस्टार जो कहते हैं पावर स्टार पवन सिंह का एक गाना आया था, हम तोहार देखी तू हमार देखा। तो यहाँ पर भी वही चीज होता है, हम तोहार ली तू हमार ला। तो देखिए कैसे होता है, NaCl कैसे रिएक्ट कर देता है AgNO3 के साथ। तो यहाँ पर जो NaCl में Na है वो NO3 के साथ चला गया, NaNO3 चला गया, है ना। और यहाँ पे जो इसका Cl था वो किसके साथ आ गया, Ag के साथ आ गया। तो समझ रहे ना, NaNO3 के साथ चला गया, AgCl के साथ चला गया। इस तरीके से क्या हो गया, डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। तो यहाँ पर AgCl बन गया और NaNO3 बन गया। तो कैसे रिएक्शन हुआ वो समझ गए, NaNO3 के साथ चला गया और Cl AgCl के साथ, Ag के साथ आ गया, तो AgCl बन गया। अब ये AgCl सिल्वर क्लोराइड कहला गया और NaNO3 सोडियम नाइट्रेट कहला गया। अब ये जो AgCl है ये डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड में इनसोल्यूबल होता है। इनसोल्यूबल मतलब क्या, वो घुलनशील नहीं होगा, इसलिए ये प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन करता है। क्या बनाता है, प्रेसिपिटेट। अब ये प्रेसिपिटेट क्या है, तो जैसे ही आप NaCl में AgNO3, ये आपका नेस्लर सिलेंडर है, AgNO3 डालेंगे तो इस प्रकार से कुछ इनसोल्यूबल सॉलिड मास बन जाएगा। ये इस प्रकार से सॉलिड मास जैसे दिख रहा हो ना, सॉलिड मास बन जाएगा, है ना। और इसी के कारण उस पर जो भी आपका क्या कहते हैं नेस्लर सिलेंडर है उसमें टर्बिडिटी आएगी। टर्बिडिटी कहने का मतलब है कि उसमें दुधिया रंग आ जाएगा, मिल्कीनेस आ जाएगा, उसी को ओपालेसेंस भी कहते हैं, आ जाएगा, है ना। तो यही चीज है AgCl। मैं क्या बोल रहा हूं कि ये जो क्लोराइड के लिए लिमिट टेस्ट है एक सिंपल रिएक्शन पर बेस्ड है, जिसमें कि NaCl सिल्वर नाइट्रेट के साथ रिएक्ट करता है और डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड की उपस्थिति में सिल्वर क्लोराइड यानी AgCl बनाता है, जो कि इनसोल्यूबल होता है। इस वजह से ये प्रेसिपिटेट हो जाता है। प्रेसिपिटेट कहने का मतलब एक सॉलिड मास का निर्माण करता है और साथ ही साथ NaNO3 का निर्माण करता है। और इसी प्रेसिपिटेट के कारण, AgCl के कारण वहां पे जो सॉल्यूशन है उसमें टर्बिडिटी आती है और इसी टर्बिडिटी से हमें पता चलता है कि लिमिट टेस्ट पास हुआ या फेल हुआ, है ना।
समझ गए? तो वही चीजें यहाँ पर लिखना है। The limit test of chloride has been based on simple reaction. ये जो क्लोराइड का लिमिट टेस्ट है बहुत सिंपल रिएक्शन पर बेस्ड है, जो कि किसके बीच होता है, soluble chloride and silver nitrate. Soluble chloride के जगह NaCl ले लिए और सिल्वर नाइट्रेट ले लिए, टू ऑब्टेन सिल्वर क्लोराइड, यहाँ सिल्वर क्लोराइड बन गया, which is insoluble in dilute nitric acid, जो कि डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड में इनसोल्युबल है, इसीलिए तो प्रेसिपिटेट बना। फिर है silver chloride produce in the presence of dilute nitric acid makes test solution turbid. इससे क्या हुआ कि टेस्ट सॉल्यूशन जो होगा वो टर्बिड बन जाएगा, क्योंकि ये पे प्रेसिपिटेट कर गया, ठीक है, समझ गए। अब ये टर्बिड का मतलब क्या होता है, जैसे मैं दिखाता हूँ, ये जो क्या कहते हैं लिमिट टेस्ट है वो करते कैसे हैं, है ना। ये जो AgCl है करते कैसे हैं प्रोसीजर में पढ़ेंगे, पहले आप समझिए। यहाँ पर आपको क्या करते हैं ना कि जैसे ही आप AgCl ऐड करेंगे NaNO3 में, सॉरी NaCl में AgNO3 ऐड करेंगे तो ये जो AgCl निर्माण करेगा तो ये क्या करेगा, प्रेसिपिटेट बनाएगा। उसके कारण जो सॉल्यूशन है ना उसको ना मिल्कीनेस दे देगा, टर्बिडिटी दे देगा, है ना। ऐसी टर्बिडिटी का कंपैरिजन करके हम बताते हैं कि लिमिट टेस्ट पास हुआ या फेल हुआ, ठीक है। तो प्रिंसिपल आपको ध्यान में रह गया कि NaCl AgNO3 के साथ रिएक्ट करेगा डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड की उपस्थिति में, तो AgCl प्रेसिपिटेट हो जाएगा और NaNO3 का निर्माण करेगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिर बंद होता कैसे है, कैसे करते हैं लिमिट टेस्ट। तो मैं आपको बता देता हूं कि सबसे पहले आपको दो मेजरिंग सिलेंडर लेना, सॉरी दो नेस्लर सिलेंडर लेना है। एक नेस्लर सिलेंडर पे आप ए का मार्क कर दीजिए, दूसरे नेस्लर सिलेंडर पे बी का मार्क कर दीजिए, और दो सॉल्यूशन बनाना होता है। एक होता है टेस्ट सॉल्यूशन, दूसरा होता है स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। एक होता है टेस्ट सॉल्यूशन और दूसरा होता है स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, और दोनों में क्या होगा, आपका दुधियापन आएगा, मिल्कीनेस आएगा, और इसी मिल्कीनेस को कंपैरिजन करना है। यदि स्टैंडर्ड सॉल्यूशन में आप देख रहे होंगे थोड़ा ज्यादा दुधियापन है, ज्यादा टर्बिडिटी है, और टेस्ट सॉल्यूशन में कम है, तो यदि आपका लिमिट टेस्ट पास हुआ या फेल कैसे पता चलेगा, तो यदि लिमिट टेस्ट में स्टैंडर्ड सॉल्यूशन से टेस्ट सॉल्यूशन की टर्बिडिटी कम है, इसका मतलब लिमिट टेस्ट पास हो गया। यहाँ पर जो इमेज दिखा रहा है वो लिमिट टेस्ट पास है। क्यों? क्योंकि जो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन में आपका टर्बिडिटी है इससे ज्यादा नहीं होना चाहिए, इससे ज्यादा होगा यानी लिमिट टेस्ट आपका फेल हो गया, ठीक है, समझ गए। चलिए अब कैसे टेस्ट सॉल्यूशन का निर्माण करेंगे, है ना, फिर स्टैंडर्ड सॉल्यूशन का निर्माण कैसे करेंगे। तो टेस्ट सॉल्यूशन का निर्माण करने के लिए जो ए नंबर सिलेंडर है उसमें क्या करेंगे, सबसे पहले जो स्पेसिफाइड सब्सटेंस है एक ग्राम लेंगे। आपको सोल्यूबल क्लोराइड लेना था, रिएक्शन याद है ना, NaCl को रिएक्ट करा रहे थे किसके साथ, NaCl को रिएक्ट करा रहे थे AgNO3 के साथ, है ना। फिर क्या बन जा रहा था, AgCl बन जा रहा था और NaNO3 बन जा रहा था। और यहाँ पर चूंकि डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड था HNO3, था और इसमें इनसॉल्युबल था तो ये प्रेसिपिटेट बन जा रहा था, है ना, यही ना हो रहा था। तो यहाँ पर जो स्पेसिफाइड सब्सटेंस क्या ले रहे थे, सोल्यूबल क्लोराइड। एक ग्राम आप NaCl ले लीजिए और उसमें 10 ml डिस्टिल वाटर। अब डिस्टिल वाटर क्या है, टैप वाटर और डिस्टिल वाटर में अलग अंतर है। टैप वाटर जो रनिंग वाटर होता है जनरली जो होता है नल में पानी वो, और डिस्टिल वाटर जो कि एकदम अच्छे तरीके से पानी स्टरलाइज किया हुआ है, डिस्टिल्ड किया हुआ है, डिस्टिलेशन प्लांट से बिलोंग करके, वो बहुत अच्छे से तरीके से शुद्ध पानी होता है ना, वो होता है। 10 ml डिस्टिल वाटर आप ले लिए, फिर 1 ml of dilute nitric acid add करना है, है ना, 1 ml dilute nitric acid add करेंगे, फिर उस सॉल्यूशन को डाइल्यूट कर देंगे 50 ml तक with distil water in a Nessler cylinder A, है ना, और उसमें 1 ml of AgNO3 solution add कर देंगे। उसके बाद 5 मिनट छोड़ेंगे, उसमें टर्बिडिटी आ जाएगी। अब सब कुछ समझ में नहीं आया। सबसे पहले क्या कीजिए, 1 ग्राम NaCl लीजिए, फिर 10 ml, जैसे कि एक मेरे पास नेस्लर सिलेंडर है, उसमें 1 ग्राम NaCl डालें, उसमें 10 ml डिस्टिल वाटर डालें, है ना, और 1 ml नाइट्रिक एसिड डालेंगे, क्या नहीं, 1 ml नाइट्रिक एसिड डाल देंगे। उसके बाद उसको डाइल्यूट कर जितना भी हुआ, और उसमें देखिए नेस्लर सिलेंडर में लिखा हुआ होता है, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ होता है कि कहाँ पर कितना ml है, 50 ml तक, शुरुआती में यहाँ तक हुआ। अब उसमें डिस्टिल वाटर ऐड तब तक करेंगे जब तक वो 50 ml ना हो जाए, और उसके बाद कुछ देर के लिए छोड़ देंगे। कुछ देर के लिए छोड़ेंगे तो उसमें टर्बिडिटी वन M L A G N O three डाल के छोड़ देंगे तो उसमें टर्बिडिटी आ जाएगी, ठीक है। अब टेस्ट सोल्यूशन तैयार हो गया। अब स्टैंडर्ड सोल्यूशन तैयार करने की बारी आई। वो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन कैसे तैयार करते हैं, तो 1 ml of 0.058454 percentage W by V solution लेते हैं NaCl का। अब तो आपके माथा में दर्द उठ गया कि ऐसा सॉल्यूशन बनता कैसे है, तो मैं आपको बताता हूँ। ये जो आपका 0.058454 परसेंटेज W by V solution है, कैसे बनाते हैं, तो बहुत ज्यादा टफ नहीं, ये 1 ml बाद में रखिएगा, यहाँ पे पहले ध्यान दीजिए कि ये परसेंटेज डब्ल्यू बाई के भी का मतलब होता है वेट बाय वॉल्यूम। आपको क्या कर लेना है कि 0.058454 ग्राम NaCl को 100 ml वाटर में ऐड करना है और उसको मिक्स कर देना है, तो आपका तैयार हो गया ये सॉल्यूशन। अब उसमें से 1 ml आप निकाल लीजिए, है ना, उसमें से 1 ml निकाल लीजिए, ठीक है, तो 1 ml हो गया। अब उसके बाद 1 ml of dilute nitric acid add कर देना है, डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड ऐड कर दिए, फिर dilute up to 50 ml with distil water in Nessler cylinder, फिर उसमें 50 ml तक उसमें डिस्टिल वाटर ऐड करके भरना है और 1 ml AgNO3 solution डालना है, फिर उसमें भी टर्बिडिटी आ जाएगी, है ना, कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। टेस्ट सॉल्यूशन ऐसा बनेगा और स्टैंडर्ड सॉल्यूशन ऐसा बनेगा, ठीक है। टेस्ट सॉल्यूशन की टर्बिडिटी थोड़ा सा कम होगी, टर्बिडिटी थोड़ा कम होगी, जबकि स्टैंडर्ड सॉल्यूशन की टर्बिडिटी यदि ज्यादा होगी तो यानी लिमिट टेस्ट पास कर गया। तो वही चीजें रिजल्ट में लिख रहा है, if the turbidity of produced by test solution, जो टेस्ट सॉल्यूशन इसका टेस्ट करना था sample, has been less than standard solution then sample will pass the limit test. यानी कि स्टैंडर्ड सॉल्यूशन से टेस्ट सॉल्यूशन का क्या कहते हैं, यदि टर्बिडिटी कम है तो यानी लिमिट टेस्ट पास कर गया। और if the turbidity of test solution is more than standard solution, यदि टेस्ट सॉल्यूशन का टर्बिडिटी स्टैंडर्ड सॉल्यूशन से ज्यादा हो जाता तो वो उसका उसके लिए क्या हो जाता, fail the limit test, limit test fail हो गया। ऐसे भी देख लीजिए स्टैंडर्ड सॉल्यूशन क्या है, एक स्टैंडर्ड बच्चा है, मान लीजिए कि क्लास में कोई एकदम बहुत अच्छा बच्चा है, है ना, आपको अच्छा बच्चा बनना है तो आपको किससे कंपेयर किया जाएगा, अच्छा बच्चा से। यदि अच्छे बच्चे में जितने भी गुण हैं उतने कम है तो बहुत ठीक है, नहीं तो उससे भी ज्यादा उद्दंड हो गए तो फिर गड़बड़ ही हो जाएगी। वही बात है कि स्टैंडर्ड सॉल्यूशन में टर्बिडिटी इतना है, इससे ज्यादा टर्बिडिटी आई यानी लिमिट टेस्ट फेल, है ना। तो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन रिजल्ट यही याद रखना है कि स्टैंडर्ड सॉल्यूशन से टर्बिडिटी कम होने चाहिए टेस्ट सॉल्यूशन का, तो उससे क्या हो जाएगा, लिमिट टेस्ट पास हो जाएगा। तो यहाँ पर क्लोराइड का लिमिट टेस्ट पास हो गया। तो इस प्रकार से आपने क्लोराइड के लिमिट टेस्ट को कवर कर लिया बहुत अच्छे तरीके से। अब बात कर लेते हैं सल्फेट के लिमिट टेस्ट के बारे में, तो जो कि सेकेंड नंबर लेक्चर में आएगा, है ना। और जो बच्चे हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं उनकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, हमारे पास यदि आप इसी तरीके से पूरा सिलेबस को अच्छे से समझना चाहते हैं तो D.Pharma 1st Year के वीडियो लेक्चर कोर्स को परचेज कर सकते हैं, जो कि हमारे Udit Pharmacy के ऐप पर अवेलेबल है, जिसमें कि आपको रिकॉर्डेड क्लासेस मिल जाएंगे। जैसे कोर्स परचेज करेंगे पूरा सिलेबस का रिकॉर्डेड क्लास मिल जाएगा, और साथ ही साथ लाइव क्लासेस अभी रेगुलर स्टार्ट होने वाली है। लाइव डाउट सेशन में आते रहता हूँ लगातार लाइव, वहां पर लाइव क्लासेस होंगी, ई बुक पीडीएफ नोट्स मिलेगा, चैप्टर वाइज एक्सरसाइज मिलेगी, चैप्टर वाइज टेस्ट मिलेगा, लाइव चैट बाइलिंगुअल एकदम पांचों सब्जेक्ट का आपको मिलेगा। और यदि आप बुक के तलाश में हैं और कुछ एग्जाम ओरिएंटेड के तलाश में, जैसे Pharmaceutical chemistry से बच्चे डरते हैं तो भाई ये किताब पढ़ लो, देखो कितनी पतली किताब है, है ना। इसी तरीके से पांचों सब्जेक्ट का हम लोगों ने इंपॉर्टेंट एग्जाम ओरिएंटेड बनाया है, थ्योरी प्लस मॉडल पेपर का बुक। ये पांचों सब्जेक्ट का बुक आप अपने घर पर फ्री डिलीवरी चार्ज के साथ मंगवा सकते हैं। बहुत नॉमिनल कॉस्ट है, मात्र सात सौ निन्यानवे रुपये में पांचों सब्जेक्ट की बुक आपके पास अवेलेबल हो जाती है, है ना। यदि आप इंटरेस्टेड हैं इसमें, इसको ऑर्डर करना चाहते हैं तो प्ले स्टोर पे जाइए, Udit Pharmacy ऐप को सर्च कीजिए, देन इंस्टॉल कीजिए, नाम ईमेल आईडी डाल के लॉगिन कीजिए और स्टोर वाले सेक्शन में आइए। और स्टोर वाले सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पर से ही आपको बुक भी ऑर्डर हो जाएगा, फ़र्स्ट ईयर सेकंड ईयर का गाइड वगैरह जो भी है सब कुछ यहीं से होता है। और किसी प्रकार का और भी एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा तो आप इस नंबर पे कॉल कीजिएगा, सुबह आठ बजे लेकर के शाम के छह बजे तक हमारी टेक्निकल टीम आपको कंप्लीटली हेल्प करने का कोशिश करेगी। और यदि आपको लिमिट टेस्ट से रिलेटेड कोई डाउट है तो आपको मैंने आईडी दे दिया है, उस आईडी से आप मुझसे कांटेक्ट कर लीजिए, मैं वहां से आपको हेल्प करने का प्रयास करूंगा, ठीक है। चलिए, तो आई होप कि आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो एक प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा, जिसे पढ़ के मुझे थोड़ा अच्छा लगेगा और मैं इसी प्रकार के कंटेंट और भी आपके लिए यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करवाता रहूंगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियोज में, तब तक के लिए धन्यवाद। Okay, bye bye.